नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सपने जब हम देखते हैं तो हर सपना का एक मतलब होता है, अर्थ होता है। हालांकि अचेतन मन में पल रहे विचार होते हैं जो हम सपने के माध्यम से देखते हैं, लेकिन इसके बाद भी अपने सपनों का मतलब हर कोई समझना चाहता है, शुभ है या अशुभ। तो ज़िंदगी से जुड़े रहने वाले सपने जो आपने दिन में बातें की, जिसके बारे में आप सोच रहे हैं और वो सपना आप देख लेते हैं तो उसके कोई मायने नहीं होते, लेकिन अचानक से आप कुछ सपने देखते हैं तो उसके अर्थ होते हैं। तो सपने में अगर आप भगवान शिव या शिवजी से संबंधित चीज़ को देखते हैं, जैसे कि शिवलिंग है, शिवजी के जो नाग हैं यानी सांप, त्रिशूल है, चंद्रमा है, या भगवान शिव माँ पार्वती दोनों ही आते हैं आपके सपने में, तो इसका मतलब क्या है? क्योंकि इसके पीछे बहुत बड़ी राज छुपी हुई है। तो चलिए आज हम समझते हैं विस्तार से। अगर आप सपने में शिवलिंग देखते हैं, अगर आपको सपने में शिवलिंग दिखता है तो इसका मतलब है कि आप एक लोटा जल शिवजी को जरूर अर्पित करें। और जिनको हमेशा ही शिवलिंग दिखते हैं वो पूर्व जन्म में शिवजी के भक्त ही होते हैं और उनकी पूजा करने की इच्छा रही होती है, इसीलिए इस जन्म में शिवजी दिखते हैं। तो आप शिवजी को जल जरूर अर्पित करें, आपकी सारी परेशानियां मिट जाएगी, धन बढ़ेगा, यानी हर काम में आपको विजयी विजय श्री प्राप्त होगा। अगर शिवजी के माथे का चांद आप देखते हैं सपने में, शिवजी के सिर पर चांद लगा होता है, तो इसका मतलब है अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपने कोई एग्जाम दिया है तो रिजल्ट आपके पक्ष में आएंगे। अगर आप चांद देखते हैं, आप जॉब करते हैं, आपका ज्ञान बढ़ेगा, आप कुछ अच्छा कर पाएंगे अपनी बुद्धि के बल पर, आप बेहतर फैसला ले पाएंगे जो व्यवसायी हैं, या फिर ये फैसला शादी विवाह, शिक्षा, करियर से संबंधित हो सकता है। दूसरी, अगर आप सपने में भगवान शिव माँ पार्वती को देखते हैं तो इसका मतलब है कि एक नया खूबसूरत सवेरा, या फिर यह समझ लें कि कोई बढ़िया वक्त आपके दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। जल्दी आपको लाभ होगा, धन आएगा, कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि उन दोनों को साथ देखना बड़ी बहुत खूबसूरत शगुन माना जाता है। तो इन लोगों को अगर आप साथ देखते हैं साथ में तो आप उनकी आराधना जरूर करें, निकट भविष्य में आपकी पूजा स्वीकार होगी। अगर सपने में तांडव करते हुए भगवान शिव को देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपकी सभी समस्याएं जल्दी समाप्त हो जाएगी, धन आएगा और मेहनत तो करना होगा पर मेहनत का फल भी आपको जरूर मिलेगा। दूसरी तरफ अगर आप सपने में शिव जी का मंदिर देखते हैं तो इसका मतलब है संतान प्राप्ति के योग बने हुए हैं या फिर आपका स्वास्थ्य शीघ्र अतिशीघ्र ठीक हो जाएगा। अगर आप पहले से बीमार हैं तो स्वास्थ्य का लाभ होगा। शिव जी के मंदिर में अगर आप मंदिर को देखते हैं कि वो चेंज हो रहा है या फिर मंदिर का कलर चेंज हो रहा है तो आपकी बीमारी अति शीघ्र ठीक होने का ये प्रतीक समझना चाहिए। शिव जी का त्रिशूल देखने का मतलब क्या होता है? ऐसा सपना पूर्व जन्म या इस जन्म या आगे जन्म से संबंध लिया होता है, क्योंकि ये सपना आपके जन्म और मृत्यु की पीड़ा से कोई संबंध रखता है। त्रिशूल आपको सभी पीड़ाओं से, समस्याओं से राहत दिलाने वाला होता है, इसलिए ये एक अच्छा शगुन वाला सपना माना जाता है अगर आप शिव जी का त्रिशूल देखते हैं तो। तो शिव जी के अगर आप तीसरी आंख देखते हैं, शिव जी की तीसरी आंख सतर्कता, जागरूकता के बारे में बताता है, यानी जीवन में आपका कुछ महत्वपूर्ण बदलाव होने वाला है, ऐसा आपको समझना चाहिए। शिव जी का जो डमरू है ध्वनि का प्रतीक है। अगर आप डमरू को सपने में देखते हैं तो ऐसा सपना देखने का मतलब है आपका पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में सकारात्मक ऊर्जा प्रवाह बढ़ने वाला है, जीवन में खुशियां आने वाली है। और अगर आप सपने में गंगा नदी बहते हुए देखते हैं शिव जी की जटाओं से, तो आत्मा को पवित्र करने वाला ये सपना है ज्ञान से, क्योंकि सिर हमेशा ज्ञान का प्रतीक होता है, दिल प्रेम का प्रतीक होता है। अगर सपने में आप देखते हैं कि माँ गंगा शिव जी के सिर से बह रही है तो आपको प्रेम और ज्ञान दोनों ही प्राप्त होगा, आपके जीवन में संपन्नता आएगी, ऐसा आपको समझना चाहिए। अगर आप सांप देखते हैं तो धन धन मिलने वाला है, ऐसा समझना चाहिए। अगर सांप फन फैलाए हुए है तो और उसको पीछे की ओर से अगर आप देख देख रहे हैं तो ऐसा सपना शुभ फल देने वाला होता है और नाग देवता का आशीर्वाद भी आप पर बरस रहा होता है। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।